नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 27 अक्टूबर 2019 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक राशिफल लेकर। वार के स्वामी भुवन भास्कर भगवान सूर्य नारायण को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज रविवार है, कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की आज चतुर्दशी तिथि है जो दिन में बारह बजकर के तेईस मिनट तक है और इसके पश्चात अमावस्या है। चित्रा नक्षत्र है, विष्कुंभ योग, शकुनीकरण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज कन्या राशि में सायंकाल चार बजकर के बत्तीस मिनट तक रहेंगे और इसके पश्चात तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे और अभिजीत मुहूर्त का समय ग्यारह बजकर के उन्नीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के चार मिनट तक का है। राहुकाल का समय शाम चार बजे से साढ़े पांच बजे तक का है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य, जिस कार्य से आपको चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजीत मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। यह अभिजीत मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज दीपावली है। बंगाल में आज काली पूजन होता है। जितने भी लोग आज दीपावली की पूजा करेंगे, मां लक्ष्मी की आराधना करेंगे, वो तो करें ही, लेकिन साधना करें। ये काल रात्रि है, काल रात्रि है और इस रात्रि में साधना अवश्य करनी चाहिए। आप जिसकी भी चाहे साधना करें, लक्ष्मी जी की ही साधना करें, लेकिन साधना करें, जप करें। जिस मंत्र का जप करेंगे वो सिद्ध हो जाएगा। तो सबसे पहले आज दीपावली है, तो दीपावली की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। आज रात्रि में जैसा कि मैंने प्रयोग में बताया था शावर मंत्र, उसका जप आप अवश्य करिएगा। साथ ही दीपावली की सुबह एक प्रयोग जो कि आपको आज बताने जा रहा हूं अवश्य करना होता है। अगर इस प्रयोग को नहीं किया तो दीपावली के दिन आपने चाहे जितनी भी पूजा और आराधना की हो, लक्ष्मी जी को घर में बुलाया हो, फिर उनका प्रभाव आपको नहीं मिल पाता। वर्ष पर्यंत दरिद्रता से दूर रहना चाहते हैं तो इस प्रयोग को अवश्य कर लीजिएगा। साथ ही साथ आज रविवार है और रविवार के दिन हम भुवन भास्कर भगवान सूर्य नारायण की आराधना करते हैं, उसके बारे में भी बात होगी, दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु मिथुन राशि में संचरण कर रहे हैं, चंद्रमा और मंगल युति बनाकर कन्या राशि में संचरण कर रहे हैं। चंद्रमा सायंकाल चार बजकर के बत्तीस मिनट तक कन्या राशि में है और इसके पश्चात चले जाएंगे तुला राशि में। तुला राशि में सूर्य और शुक्र युति बनाकर संचरण कर रहे हैं। देवगुरु बुध के साथ युति बनाकर वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं, तो शनिदेव केतु के साथ युति बनाकर धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। यह है ग्रह स्थिति।
इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है वही आपकी जन्म राशि। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। ग्राम ग्रामों में, गांवों में ये लोक परंपरा में आता है जो प्रयोग मैं आपको बताने जा रहा हूं। अगर आपने इस प्रयोग को नहीं किया तो मैं कह सकता हूं कि वर्ष पर्यंत पछतावे के अलावा कुछ हाथ नहीं लगेगा। यानी इस समय को मत खोइए। प्रातःकाल, दीपावली के प्रातःकाल, यानी ये प्रयोग आपको 27 की रात और 28 तारीख, यानी कि अगर दिन के वार के हिसाब से देखें तो रविवार का ही दिन होगा, क्योंकि सूर्योदय से सूर्योदय तक ज्योतिष दिन का मान रखता है, तो उस आधार पर देखें तो रविवार का ही दिन होगा। वैसे सोमवार 3 बजे से 4 बजे के बीच ब्रह्म मुहूर्त में, लेट भी हो जाए तो 4:30, इससे ज्यादा लेट मत कीजिएगा। क्या करना होता है, नियम कहता है कि घर में अगर कोई पुराना सूप हो, ऐसा प्रमाण लिखा मिलता है सूप। अब जिनके पास शहरों में तो शायद ही घरों में सूप हो सबके पास है तो ठीक, नहीं तो कोई भी ऐसा ही कुछ बांस से बना कुछ भी पुराना टूटा फूटा कोई ऐसी सामग्री हो, जैसे कि सूप होता है वैसा ही कुछ डलिया टाइप का, इसी को इस्तेमाल में लाया जाता है। असल में देखा जाए तो यह भी शाबर तंत्र का एक प्रयोग है, यह भी शाबर तंत्र के जैसा ही एक प्रयोग है, तंत्र प्रयोग है। इसमें सफाई, घर की पूरी सफाई दीपावली के दिन कर दी जाती है, लेकिन एक ऐसा ही कोई पुराना वस्तु घर में छोड़ दिया जाता है या रह गया, उसी पुरानी वस्तु को लेकर के घर की महिलाएं पूरे घर में किसी भी लोहे के बर्तन से या किसी भी लोहे की धातु से, धातु के छड़ी से या किसी भी चीज से बजाते हुए पूरे घर में घूमती हैं और घर में लक्ष्मी निवास की प्रार्थना करते हुए दरिद्रता को बाहर निकलने के लिए कहती हैं। और इसके बाद उसको लेकर के चौराहे तक चली जाती हैं बजाते हुए, और वहीं पर चौराहे पर या तो रख दिया जाता है या आसपास के सभी लोग मिलकर के उसको जला देते हैं। मैंने जैसा कहा था यह तंत्र प्रयोग के जैसा है। दीपावली के प्रातःकाल पूरी रात्रि लक्ष्मी के आगमन के लिए प्रार्थना किया तो लक्ष्मी तो आ गई, लेकिन पहले से जो दरिद्रता है उसे तो आपने निकाला नहीं है, तो दरिद्रता को प्रातःकाल हमेशा याद रखिए कि लक्ष्मी के आगमन के साथ ही दरिद्रता का भी कई बार आगमन होता है, क्योंकि ये भी इनकी बहन ही तो हैं। तो रात भर साथ रहें, पूजन सबका हो, लेकिन प्रातः काल उनको विदा दे दिया जाता है कि अब आप चली जाइए, अब हमारे यहां केवल लक्ष्मी रहेंगी। तो ये एक तांत्रिक प्रयोग है जो प्रायः ग्राम्य में, गांव में महिलाएं करती हैं। और मैं इसे बता दूं कि केवल करती नहीं, ये शास्त्र में भी वर्णित है, लोक परंपरा है, वहां भी साफ लिखा है ये लोक परंपरा है, लेकिन प्रमाणिक है इसलिए लोक परंपरा है और ये प्रभावी है, तो आप इसे अवश्य कर लीजिएगा। अब चलते हैं, आज रविवार है तो स्नानादि से निवृत्त होकर के, बाकी आप जो भी पूजा पाठ जो करते हैं सब करते रहे, लेकिन स्नानादि से निवृत्त होकर के पूजन स्थल पर आ जाइए। लाल रंग का वस्त्र धारण कर लीजिए, लाल रंग का आसन आपके पास होना चाहिए, लाल रंग का ही पात्र होना चाहिए। पूर्वाभिमुख होकर के बैठ जाइए और सबसे पहले हाथ जोड़ करके गणेश जी का, अपने गुरुदेव का ध्यान करिए और इसके बाद त्रियाचम्य तीन बार आचमन करिए, अपने ऊपर जल छिड़किए, आसन पर जल छिड़किए। इसके बाद हाथ जोड़कर पुनः क्षेत्र के अधिपति भैरव जी से प्रार्थना करिए, आज्ञा मांगिए पूजा करने की। दाहिने हाथ में जल लीजिए, बाएं हाथ में ढकिए और तीन बार गायत्री मंत्र बोलिए। गायत्री मंत्र से जल को अभिमंत्रित करके अपने चारों ओर घुमा लीजिए। यह हुआ रक्षा विधान। आप सुरक्षित हैं गायत्री मंत्र के रक्षा दायरे में। प्राणायाम करिए, रेचक कुंभक पूरक तीन प्राणायाम। इसके बाद दाहिने हाथ में जल लेना होता है, बाईं नासिका छिद्र के पास उस जल को लेकर के आइए और धीरे धीरे धीमी गति से बाईं नासिका छिद्र से श्वास छोड़िए हस्तगत जल पर। और मन ही मन कल्पना करिए कि जो भी सप्ताह भर के पाप हैं ये हस्तगत जल पर आ रहे हैं श्वास के माध्यम से। ऐसा सोचते हुए जल छोड़िए, उस जल को बिना देखे बाएं तरफ फेंकिए, हाथ धो लीजिए, खड़े हो जाइए और भुवन भास्कर को तीन अर्घ प्रदान करिए। तीन अर्घ एक ही लोटे के जल को रोक रोक करके तीन बार देना। अर्घ देते समय प्रातःकाल झुककर अर्घ दिया जाता है। खड़े हो जाइए, मंत्र बोलिए, झुक करके अर्घ दीजिए तीन बार। बैठ जाइए। बैठने के बाद गायत्री मंत्र का जप करिए, ग्यारह इक्कीस इक्यावन एक सौ आठ जितना आपसे हो सके गायत्री मंत्र का जप कर लीजिए, कीजिए। करते ही आपको पता चलेगा कि क्या लाभ मिल रहा है। जो कर रहे हैं वो इसका लाभ ले रहे हैं। बड़ी संख्या में, काफी बड़ी संख्या में अब लोगों का इसके लिए फोन आने लगा है। हर दिन जब भी मैं लोगों से बात करता हूं मैसेज के द्वारा, ये मुझे बताया जाता है कि हम कर रहे हैं और हमें इसका लाभ मिलने लगा है। बहुत खुशी हो रही है जानकर कि भुवन भास्कर की आराधना बड़ी संख्या में अब लोग कर रहे हैं। पहले केवल करते थे, अब उसमें सुधार करके कर रहे हैं। कीजिए, भुवन भास्कर की आराधना से हर समस्या से मुक्ति मिल जाती है। बाकी तो कोई उपाय करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती जो ये करते हैं। लेकिन कोई विशेष दिन है जैसे दीपावली का, तो ऐसे दिनों में विशेष प्रयोग भी कर लेने चाहिए। अब चलते हैं राशिफल की ओर और बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। आज दिन भर आपकी व्यस्तता बनी रहेगी। वैसे तो छुट्टी का दिन है, किसी के लिए भी आज देखा जाए तो ज्यादातर लोगों की छुट्टी ही होगी। अगर आपका पार्टनरशिप में कोई व्यापार है और पार्टनर के साथ संबंधों में कोई समस्या है तो आज सुलझाने का मौका है। आज दीपावली का दिन है, हाथ में मिठाई का एक डब्बा लेकर के चले जाइए, घर पर बैठिए, दो चार मिनट बैठेंगे, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आज कोई आपसे पैसा उधार मांगने आ सकता है, लेकिन हाथ जोड़ करके उनसे माफी मांग लीजिएगा और पैसा उधार मत दीजिएगा। आज अगर छुट्टी नहीं है आपके व्यापार में तो जो भी काम करिए संभल करके करिए, पैसों का ध्यान रखिए और विवाद से बचिए। आज किसी भी प्रकार का वाद विवाद नहीं होना चाहिए और वाहन चलाते समय लापरवाही तनिक भी मत करिएगा, दिक्कत होगी। आज प्रेमी से मतभेद की संभावना है, इसके मामले में आपको जरा सावधान रहना चाहिए। प्रेमी की भावनाओं को आप समझ नहीं पाएंगे और दाम्पत्य जीवन में स्थिति बिल्कुल ठीक है। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मन पढ़ाई में लगने वाला नहीं, वैसे भी दीपावली के दिन पढ़ाई की बात करना बेफिजूल है। सेहत जरा सावधान रहिएगा, आज आपकी सेहत में थोड़ी परेशानी अवश्य दिखाई पड़ सकती है और वाहन चलाते समय सावधानी बरतिएगा, नहीं तो चोट चपेट की घटना हो सकती है। लकी अंक तीन और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। आज का दिव्य महाप्रयोग करिएगा, भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिएगा, गायत्री मंत्र का जप, प्राणायाम और सायंकाल मैंने जो मंत्र बताया था शाबर मंत्र, मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति हेतु अवश्य कर लीजिएगा। बात वृषभ राशि की कर लेते हैं तो आपके लिए भी देखा जाए तो दिन बढ़िया है, अपने विचारों और ज्ञान के दम पर आगे बढ़ेंगे। परिवार के साथ आज समय बीतेगा आपका, पूरा का पूरा दिन बढ़िया बीतने वाला है। छुट्टी मनाएंगे आज और बहुत बढ़िया है, इससे ऊर्जा का संचार होगा। घर परिवार से संबंधित, घर परिवार का जो माहौल है वो सुंदर हो जाएगा। मिला जुला करके देखा जाए तो आज आपका दिन बहुत बढ़िया है। और जो लोग कारोबारी हैं, जिनकी छुट्टी नहीं है, उनके लिए भी दिन बहुत बढ़िया है। कारोबार में दिन भर सहयोग मिलता रहेगा। कोई बात अगर किसी से कहना चाहते हैं, विशेषकर किसी से अपने प्रेम का इजहार करना चाहते हैं, तो मन में दबा करके मत रखिए, आज कर लीजिए। और अगर अविवाहित हैं तो जल्दी ही विवाह का प्रस्ताव आने वाला है। जीवन साथी या लव पार्टनर दोनों के साथ संबंध बहुत मजबूत होता दिखाई पड़ रहा है। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज छुट्टी मनाएंगे आप, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। फिर भी मैं आपको एक बात तो कह ही देता हूं, आने वाले दिनों के लिए एक बात ध्यान रखिएगा, सीनियर्स से सहयोग मांगिए। आपका जो काम रुका हुआ है, फंसा हुआ है, सीनियर्स के सहयोग से पूरा हो जाएगा। दिन बहुत बढ़िया है, किसी प्रकार की कोई चिंता की आवश्यकता नहीं, सेहत अच्छी रहने वाली है, पुराने रोग से भी मुक्ति मिल जाएगी। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आज आपके लिए लाइट ग्रीन है। और भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा एनर्जी इसी से प्राप्त होती है। और रात्रि में आज शाबर मंत्र का जप अवश्य कर लीजिएगा, मां की कृपा मिलेगी। मिथुन राशि, दिन आपका शांति से निकलने वाला है। कोशिश कीजिए किसी से भी आज मतभेद न हो, विशेषकर घर में कलह आज मत करिएगा।
सामाजिक किसी समारोह में भी आज आप भाग ले सकते हैं। और वैसे तो आज छुट्टी का दिन है, कार्य किसी भी प्रकार का नहीं है, घर में ही परिवार के साथ, बच्चों के साथ मिलकर के काम करिए, यही अच्छा है। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो कोई भी नया काम शुरू नहीं करना है, जो कार्य चल रहा है उसी को लेकर के ध्यान में रखना है। और आज कहीं भी पैसा मत लगाइएगा, पैसा फंस जाएगा। आज जो भी काम जैसा चल रहा है बस उसी को यथावत चलाते रहिए। परिवार के बड़े सदस्य अगर कोई बात कहते हैं तो उनकी बात को टालना उचित नहीं है। प्रेमी के साथ संबंध मधुर बनाने की कोशिश करिए। अगर किसी बात को लेकर के मतभेद है तो शाम तक सफलता मिल जाएगी, हर मतभेद दूर हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन बिल्कुल ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, मन पढ़ाई में लगना नहीं है, छुट्टी का दिन है तो छुट्टी ही मनाएंगे आप। घुटनों और जोड़ों में दर्द है तो राहत मिलेगी। लकी अंक आपके लिए छह और लकी कलर आपके लिए क्रीम। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, प्राणायाम करिए, सप्ताह भर की ऊर्जा एनर्जी इसी से प्राप्त हो जाती है। और बात अगर kark राशि की करें तो मेहनत का पूरा फल मिल रहा है आपको और मिलेगा। जितने भी आपके सोचे हुए काम है सब के सब पूरे होते चले जा रहे हैं। मैं कह सकता हूं कि जिस अच्छे समय का आपको इंतजार था अब वो लगभग समाप्त हो चुका है। आपकी मेहनत का पूरा प्रतिफल आपको मिल रहा है। तो आज घर में रहेंगे, छुट्टी का दिन है, परिवार के साथ रहिए। हो सकता है कहीं घूमने के लिए भी आप जाएंगे, या हो सकता है किसी रिश्तेदार के यहाँ आज अपने परिवार के साथ आप जा सकते हैं। बढ़िया है, परिवार के साथ जितना समय व्यतीत कर सकते हो व्यतीत करिए, इससे रिश्ते भी सुधरते हैं और मन भी खुश होता है। व्यापारी वर्ग की बात करूं, दिन बहुत बढ़िया है। अगर छुट्टी आज आपकी नहीं है तो व्यापार में अचानक फायदा होने का योग बन रहा है। क्रोध मत करिएगा। कार्यस्थल पर जितने भी आपके साथ के वर्कर हैं आपके, या जो भी लोग हैं, उनके ऊपर उत्तेजना दिखाना, क्रोध दिखाना ठीक नहीं है। प्रेम संबंध मजबूत होगा और जीवन साथी के साथ कोई पुरानी अनबन चली आ रही है तो आज वो खत्म हो जाएगी। विद्यार्थी वर्ग की बात कर ली जाए तो वैसे तो मन पढ़ाई में आज बिल्कुल ही नहीं लगने वाला, लेकिन किसी न किसी बात को लेकर के आज टेंशन में आप रहेंगे। सेहत को लेकर के जरा सावधान रहिए, पेट संबंधित परेशानी भी आपको परेशान कर सकती है, तो खान पान का बहुत ख्याल रखिएगा। लकी अंक आपके लिए आज एक है, लकी कलर आपके लिए पीला है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, प्राणायाम करिए और सायंकाल हो सके तो साबर मंत्र का जप अवश्य कर लीजिएगा, जो मैंने बताया था। मां लक्ष्मी की कृपा अवश्य उससे प्राप्त हो जाएगी। बात सिंह राशि की करें तो सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? धनागमन की सूचना मिल रही है, ये तो कृपा है मां की। रुका हुआ पैसा मिल जाए या हो सकता है सामने से ही फोन आ जाए कि आप घबराइए मत, मैं आपका पैसा दूंगा। आज आपको आपके मन में लगातार नई सोच जागृत होगी, सकारात्मक सोच आपके मन में आएंगे, जो कि बहुत अच्छी बात है। आपके ज्यादातर फैसले सही रहने वाले हैं। बच्चों के साथ समय बिताना, परिवार के साथ समय बिताना आपके लिए बढ़िया रहेगा, खुशी मिलेगी। योजना अगर कोई बनाना चाहते हैं भविष्य से संबंधित तो जरूर बनाइए, बहुत बढ़िया है। और व्यापारी वर्ग के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। अगर आपकी छुट्टी नहीं है तो व्यापार में अगर आप व्यस्त हैं तो लाभ मिलेगा, बढ़िया है दिन। आज छुट्टी का दिन है और मैं एक बात आपको बता दूं कि ज्यादातर कई बार लोग क्या करते हैं, वैसे तो बड़े जगहों में नहीं लेकिन कई बार बड़े जगहों में भी आज द्यूत जुआ खेलने की बुरी आदत लोगों में होती है, खेलते हैं।
अब ये कहां से आया भगवान जाने, लेकिन अगर द्यूत जुआ खेलने की आदत है भी तो भी इधर उधर बैठ करके समय व्यर्थ न गंवाइए। छुट्टी का दिन है, इसको सही इसका लाभ उठाइए। पहले तो परिवार के साथ समय व्यतीत करिए, दूसरा दीपावली का समय है, बच्चों के साथ समय व्यतीत करिए, बहुत अच्छा रहेगा ये आपके लिए। प्रेमी के साथ संबंध अगर खराब है तो मधुर बनाने की आपको कोशिश करनी चाहिए। जीवन साथी की भावनाओं को समझना होगा, समझने में आप सफल रहेंगे। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मेहनत आज थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी, तब जाकर के सफलता मिलेगी। लेकिन आज तो छुट्टी का दिन है और आज का आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा नहीं, फलस्वरूप पढ़ाई की बात तो की ही नहीं जा सकती। चोट लगने की संभावना है, सो वाहन चलाते समय सावधान रहिए। सिरदर्द की शिकायत हो सकती है, पटाखों इत्यादि से दूर रहिएगा, कोई दुर्घटना भी हो सकती है। प्राणायाम करिए, भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए और सायंकाल साबर मंत्र जो मैंने बताया है अवश्य जपिए। मां की कृपा वर्ष पर्यंत मिलती रहेगी। लकी अंक आपके लिए आठ, लकी कलर हल्का लाल। और बात अगर कन्या राशि की करें तो आत्मविश्वास में आपके जबरदस्त वृद्धि होती हुई दिखाई दिखा, दिखाई पड़ रही है। कोई शुभ संदेश भी आज आपको मिल सकता है। एक नया जोश आप अपने अंदर महसूस करेंगे। घर परिवार से जुड़ी कोई समस्या चली आ रही है, आज वो दूर होगी। परिवार के साथ ही रहेंगे आप, परिवार के साथ कहीं घूमने के लिए जाएंगे, एक नई शुरुआत करेंगे आप। मैं समझ सकता हूं और कह सकता हूं ये नई शुरुआत है, इसका आनंद लीजिए। संयम और धैर्य के साथ आगे बढ़िए, आपका प्रत्येक कार्य बन जाएगा। व्यापारी वर्ग की बात करूं, अगर आपकी आज छुट्टी नहीं है तो व्यापार में सावधानी से आगे बढ़ते चले जाइए, फायदा मिलेगा। लापरवाही की संभावना आज आपसे बहुत ज्यादा है। कामकाज ज्यादा होने के कारण आज थोड़े परेशान भी आप हो सकते हैं, क्योंकि कई सारे वर्कर आज छुट्टी पर होंगे। हो सकता है आज काम अधिक हो, आप उतना ही काम लीजिए जितना कर सके, आवश्यकता से अधिक काम लेंगे परेशान होंगे। किसी भी तरह की नकारात्मकता को आज खुद पर हावी मत होने दीजिएगा। और प्रेम संबंधों के लिए देखा जाए तो आज का दिन बहुत बढ़िया है। प्रेमी के साथ संबंध बहुत मजबूत होगा और जीवन साथी के साथ अगर संबंधों में कहीं मतभेद है तो उसे दूर करने का प्रयत्न करिए। जीवन साथी के साथ किसी भी बात पर अगर जिद आपने कर रखी है, किसी बात के लिए अड़े हुए हैं, आप ही मान जाइए, झुक जाइए। दाम्पत्य जीवन को सुखद बनाने के लिए कई बार झुकना बहुत जरूरी होता है। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, पढ़ाई में मन नहीं लगने वाला है, छुट्टी का दिन है और छुट्टी में ही आप व्यतीत करेंगे, लेकिन कोई बात नहीं, आने वाले दिनों में आज की पढ़ाई को आप पूरा कर लेंगे। बच्चों की सेहत में, परिवार में किसी बच्चे की सेहत को लेकर के थोड़ी चिंता हो सकती है, इसको जरा सावधान रहिएगा और बच्चों के ऊपर ध्यान रखिएगा। पटाखा इत्यादि जलाते समय हाथ वगैरह न जलाएं, इस बात का भी आपको ख्याल रखना है। नींद की कमी से आज आपको परेशानी हो सकती है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, प्राणायाम करिए और नींद की कमी है तो रात्रि में शाबर मंत्र का जप कर लीजिए, फिर देखिए मां की कृपा बरस जाएगी सो अलग। लकी अंक पांच और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। बात अगर तुला राशि की कर ली जाए, तुला राशि के जातकों के लिए दिन कैसा है, मन को सकारात्मक बना करके रखना होगा। आपके सामने कोई नहीं टिकने वाला, समय बदलने जा रहा है। चार बजकर के बत्तीस मिनट के बाद सायंकाल सब कुछ धीरे धीरे करके ठीक होता चला जाएगा। रुकावटें, अनसुलझे मामले सबको छोड़ करके आप आगे बढ़ जाएंगे। परिवार के साथ आज हो सकता है कहीं घूमने के लिए जाएंगे, किसी रिश्तेदार के यहां जा सकते हैं, हो सकता है कोई रिश्तेदार आपके यहां आ जाए।
आपको अपने कामकाज से जुड़े नए नए ख्यालात आज मन में आते रहेंगे, लेकिन अपने ख्याल को अपने पास ही रखिए। आज पूरा समय अपने बच्चों को दीजिए, परिवार को दीजिए। व्यय करने जा रहे हैं तो पटाखों इत्यादि पर व्यर्थ का और बहुत अधिक व्यय मत करिएगा। सामान्य व्यय ठीक है, जरूरी है, लेकिन बहुत ज्यादा व्यर्थ का व्यय मत करिए। व्यापारी वर्ग के लिए देखा जाए तो आज का दिन मिला जुला है। बस लेन देन के मामले में आपको सावधानी बरतनी होगी और केवल संदेह के आधार पर किसी के ऊपर कोई टीका टिप्पणी नहीं करनी है। प्रेम संबंधों के लिए दिन सामान्य दिखाई पड़ रहा है और आज जीवन साथी के दिल में आपके लिए सम्मान और प्यार बढ़ने वाला है। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो सीधी सी बात है, आपके लिए एक ही बात, छूट, छूट, आज मन पढ़ाई में नहीं लगेगा और इसके चलते आने वाले दिनों में परेशान रहेंगे। आज भ्रम की स्थिति कुछ बनी रहेगी हर मामलों में, लेकिन कोई बात नहीं, मन पढ़ाई में न भी लगे तो कोई बात नहीं, आने वाले दिनों में पढ़ाई कर लीजिएगा। मानसिक थकान आपको महसूस होने वाला है। पुराने रोग उभरने से परेशानी हो सकती है, इससे भी आप परेशान होंगे। लकी अंक आपके लिए तीन है, लकी कलर आपके लिए लाल है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, प्राणायाम करिए और आज सायंकाल यानी मध्यरात्रि में शाबर मंत्र का जप करना मत भूलिएगा। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? अचानक धनलाभ का योग बना हुआ है। रुका हुआ धन प्राप्त हो सकता है या मिल जाएगा, इस बात की खुशखबरी आपको मिल सकती है। पारिवारिक जीवन में सुधार होने वाला है। दिन भर आज आप व्यस्त रहेंगे, अपने शौक पूरा करने में भी आप आज अपना समय देंगे, जो कि बहुत अच्छी बात है। छुट्टी का दिन है, पूरा दिन अपने परिवार के साथ ही व्यतीत करिएगा। और व्यापारी वर्ग के लिए देखा जाए तो दिन बहुत अच्छा कह सकते हैं, व्यापार में लाभ रहेगा। भावनाओं में बहकर के किसी से कोई वादा आज मत करिएगा। और लव लाइफ की बात कर ली जाए तो दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। जीवन साथी के साथ जितना भी समय बीतेगा बढ़िया बीतेगा, कुछ उलझी बातें सुलझ जाएंगी, प्रेम संबंध विवाह में तब्दील हो जाएंगे। मिला जुला करके देखा जाए तो बहुत बढ़िया है दिन। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो यही कहना होगा कि छुट्टी का दिन है, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, लेकिन आज जो पाठ्यक्रम आपका छूटेगा उससे आने वाले दिनों में आपको पूरा हो, करना होगा। मेहनत थोड़ी ज्यादा होगी आने वाले दिनों में, परंतु कोई बात नहीं, पीछे जो आपने पढ़ाई की है उसका अच्छा परिणाम आपको मिलने वाला है। पेट से संबंधित परेशानी आपको परेशान कर सकती है, एसिडिटी की शिकायत हो सकती है, कमर के नीचे के हिस्सों में भी कोई परेशानी उभर सकती है, जरा सावधान रहिएगा। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए भूरा। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, प्राणायाम करिए और मध्यरात्रि में शाबर मंत्र जो मैंने बताया था वो जप लीजिएगा। मां लक्ष्मी की कृपा वर्ष पर्यंत बनी रहेगी। बात धनु राशि की कर लेते हैं। दिन आपके लिए बढ़िया है, कोई शुभ समाचार आपको मिल सकता है या मिलने वाला है। कोई बड़ा फैसला लेने के लिए दिन बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है। सुखद एवं लाभदायी यात्रा के भी संयोग बन रहे हैं, तो जरूरी है अगर किसी रिश्तेदार के यहां जा रहे हैं जाइए, कोई बात नहीं।
देखा जाए तो अगर आप जॉब नहीं कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, पार्ट टाइम जॉब के लिए अगर प्रयत्नशील हैं या जॉब कर रहे हैं, पार्ट टाइम जॉब ही चाहते हैं तो आज मां लक्ष्मी से प्रार्थना करिए, बात बन जाएगी। नौकरी पेशा लोगों की बात करूं तो आज मां की कृपा बनेगी। जो रात में शाबर मंत्र का आप जप करेंगे तो जल्दी ही आपको पदोन्नति का संकेत मिल जाएगा। व्यापारी वर्ग के लिए भी आज का दिन सुखद दिखाई पड़ रहा है। जो काम अधूरे थे उसे आप पूरा करते चले जाएंगे, स्थायी काम करेंगे, धनागमन की स्थिति बन रही है। आपके लिए तो छुट्टी कभी होती ही नहीं है। जिस बात को लेकर के मन में घुटन है उसे मन में ही मत रखिए, मन में रखने की कोई आवश्यकता नहीं। और आज आपको लव पार्टनर से सहयोग और प्रेम दोनों मिलेगा। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज आप खुश रहेंगे। हालांकि मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, दोस्तों के साथ कहीं घूमने के लिए जाएंगे, परंतु कोई बात नहीं, छुट्टी का दिन है, आनंद के साथ व्यतीत करिए। ब्लड प्रेशर के जो रोगी हैं उनको जरा सावधान रहिए, रहना होगा, समस्या बढ़ सकती है, कोई पुराना रोग आपको परेशान कर सकता है। लकी अंक आपके लिए आज तीन, लकी कलर सफेद। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, प्राणायाम करिए, सप्ताह भर की ऊर्जा और एनर्जी इससे प्राप्त हो जाती है। और मध्यरात्रि में आज का दिव्य महाप्रयोग, मध्यरात्रि में शावर मंत्र जो कि मैंने बताया था मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति हेतु अवश्य कर लीजिएगा। बात अगर मकर राशि की करें तो मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। आज आपके जितने भी सोचे हुए काम हैं सब पूरे होते चले जाएंगे। जो भी काम आप शुरू करेंगे, मेहनत करेंगे, उसका फल आपको अवश्य मिलेगा, बढ़िया फल मिलेगा। अपने काम के लिए जल्द ही आप पुरस्कृत होंगे। बहुत बढ़िया है सब कुछ। सकारात्मक दृष्टिकोण आज आपके अंदर उपजने वाला है। अपने अंदर से सकारात्मक दृष्टिकोण निकलेगा जो कि बहुत बढ़िया है। और व्यापारी वर्ग के लिए भी दिन शुभ है। कुछ बड़े कार्यों की योजनाएं बनेंगी। बस संकोच में पड़ करके कोई वादा मत करिएगा, कोई काम करने की हामी मत भरिएगा, क्योंकि पूरा नहीं करने कर पाएंगे। प्रेम संबंधों के लिए दिन बहुत अच्छा है। जीवन साथी की भावनाओं का मजाक मत बनाइए। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, विशेषकर मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए थोड़ा प्रेशर आप लेंगे, प्रेशर की आवश्यकता नहीं है, कोई बात नहीं, छुट्टी का दिन है, आज भर छुट्टी मनाइए, बाद में सब कुछ ठीक हो जाएगा। पैर में दर्द की तकलीफ आपको हो सकती है, जरा सावधान रहिए। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज सफेद और लाल का मिश्रण है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, प्राणायाम करिए और मध्यरात्रि में शाबर मंत्र का जप कर लीजिएगा। मां लक्ष्मी की कृपा वर्ष पर्यंत बनी रहेगी। बात अगर कुंभ राशि की करें तो आज आपको अचानक आगे बढ़ने का कोई बड़ा अच्छा मौका मिल सकता है। जो भी पुरानी चली आ रही समस्या है उस पर एक बार आप आज रात्रि में बैठ करके मां लक्ष्मी की कृपा हेतु शाबर मंत्र का जप करिए और समस्याओं पर नए सिरे से विचार करिए, समस्या का समाधान आपको मिल जाएगा। आज आप नए अवसरों के बारे में भी विचार कर सकते हैं और हो सकता है कुछ ऐसे दोस्तों से आप मिलेंगे जिनसे मिलने से आपकी कई सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। परिवार के साथ कहीं घूमने के लिए भी आप जा सकते हैं, हो सकता है किसी रिश्तेदार के यहां जाएं। और व्यापार की, व्यापारी वर्ग की बात करूं तो छुट्टी अगर आपकी नहीं है तो आज मेहनत अधिक रहेगी, लाभ थोड़ा कम रहेगा, इसके चलते परेशान होंगे।
जो भी योजना बनाइएगा दीर्घकालिक बनाइएगा, जल्दबाजी में कोई काम करने का निर्णय मत लीजिएगा। और प्रेम संबंधों में अगर विवाद है तो दीपावली से शुभ समय कौन सा होगा, निपटाने का प्रयत्न करिए, निपट जाएगा। शाम तक हर परेशानी से मुक्ति मिल जाएगी। दाम्पत्य जीवन बिल्कुल ठीक। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो दोस्तों के साथ इधर उधर घूमने में ही समय व्यतीत करेंगे, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। स्वास्थ्य में परेशानी हो सकती है और अगर आप छोटे हैं, पटाखे इत्यादि जलाते हैं तो सावधान रहिएगा, पटाखों से नुकसान हो सकता है। थकान और आलस्य से आप परेशान हो सकते हैं, हालांकि कोई बहुत बड़ी परेशानी नहीं होने वाली है। लकी अंक एक, लकी कलर मेहरून। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, प्राणायाम करिए और मध्यरात्रि में शाबर मंत्र का जप करना मत भूलिएगा। वर्ष पर्यंत मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। और बात अगर मीन राशि की करें तो पैसों से जुड़ा या घर से संबंधित कोई भी मसला है, मामला है, उसे आप सुलझाइए। दिवाली का दिन है, सबके साथ मिल बैठ करके बात करिए, घर का माहौल प्रेममय बना दीजिए, सब कुछ अच्छा हो जाएगा। परिवार के साथ जितना भी समय बीतेगा अच्छा समय बीतेगा। पूर्व में आपके किए हुए प्रयास आपको जल्द ही फायदा देने वाले हैं। जल्द ही कोई यात्रा का बड़ा कार्यक्रम भी आप बनाने वाले हैं, आपको उसकी तैयारी पहले से ही करके रख लेनी चाहिए। व्यापारी वर्ग के लिए देखा जाए दिन सामान्य, परंतु फिजूल खर्च होने का योग बन रहा है। किसी भी प्रकार के बहस में मत पड़िएगा, विशेषकर व्यापारिक स्थल पर आज किसी से भी बहस आपको नहीं करना है। लव पार्टनर पर खर्चा ज्यादा हो सकता है। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मन पढ़ाई में तो लगना नहीं, छुट्टी ही मनाएंगे, कंफ्यूजन की ही स्थिति रहने वाली है। लेकिन किसी प्रतियोगी परीक्षा का परिणाम जल्द ही आएगा जिसमें आपकी सफलता बाधित दिखाई पड़ रही है, आप उसमें सफल नहीं हो पाएंगे। पूरे दिन आज थोड़ी सुस्ती सी रहेगी। छुट्टी का दिन अवश्य है, लेकिन इसे सुस्ती में मत बिताइए। प्रातःकाल स्नान आदि करके भगवान भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, प्राणायाम करिए, गायत्री मंत्र का जप करिए, ऊर्जा एनर्जी इससे आ जाती है। और मध्यरात्रि में शाबर मंत्र का जप करना मत भूलिएगा। लकी अंक आपके लिए नौ और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।